फर्स्ट ऐप हमें यहाँ पर इस लिस्ट में देखने को मिलेगा। This is related to dynamic island. काफ़ी टाइम से Dynamic Island के बारे में बात नहीं करी थी हमने। अब बात करेंगे कि जो Dynamic Island पे इसमें बहुत सारे ऐप्स गूगल प्ले स्टोर पे देखने को मिलते हैं। ऑफकोर्स कुछ ऐप्स थोड़े से यूजलेस भी होते हैं, बट कुछ ऐप्स एक्चुअली में काफ़ी अच्छे भी होते हैं। And this is one of them. The name is Naughty Guy और इसमें एक्चुअली में काफ़ी ज़्यादा फीचर्स है आपके पास कस्टमाइज़ करने के लिए। I am using it from a long time. अगर गूगल प्ले स्टोर से आपको कोई Dynamic Island के लिए कुछ ऐसा ऐप कस्टमाइज़ करने के लिए चाहिए तो ये ऐप एक्चुअली में काफ़ी अच्छी चॉइस हो सकता है, क्योंकि काफ़ी सारे ऐप्स ऐसे हैं जिसमें बेसिक फीचर्स के लिए भी आपको पेड सब्सक्रिप्शन चाहिए। यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर आपको बेसिक फीचर्स बिल्कुल फ्री में देखने को मिलेंगे। कुछ फीचर्स को एडजस्ट करने के लिए आपको पेड सब्सक्रिप्शन चाहिए, लेकिन जो नॉर्मल चीज़ें आपको चाहिए वो फ्री में चल जाएंगी। अगर आप इसे परचेज़ करना चाहते हैं और पेड फीचर्स चाहिए तो वो भी आप ट्राई कर सकते हैं। लाइक आप यहाँ पर देखेंगे, अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए स्क्रीन ऑफ पे भी तो उसके लिए आपको प्रीमियम सब्सक्रिप्शन चाहिए। And I guess screen on पे ही आपको चाहिए तो अगर स्क्रीन ऑफ पे चाहिए Dynamic Island स्क्रीन ऑफ पे आप क्या करेंगे, so that's completely okay. Second जो हमें इस लिस्ट में देखने को मिलेगा इसका नेम है चेरीग्राम। इसके नेम से आप जान गए this is a Telegram alternative या टेलीग्राम क्लाइंट आप बोलेंगे। अगर आप डिफ़ॉल्ट टेलीग्राम को चेंज करके कोई और टेलीग्राम और ट्राई करना चाहते हैं, आप चेरीग्राम को ट्राई कर सकते हैं। इसको इंक्लूड करने के कुछ रीजंस हैं। फर्स्टली इसमें आपको यूजफुल फीचर्स देखने को मिलेंगे, लाइक आपको यहाँ पर जो डाउनलोड स्पीड है वो बढ़कर देखने को मिलेगी, क्योंकि आपको पता होगा अगर आप प्रीमियम सब्सक्राइबर नहीं है टेलीग्राम के तो जो डाउनलोड स्पीड है वो तो काफ़ी कम देखने को मिलती है हमें, तो वो यहाँ पर आप उसे बाईपास कर सकते हैं। लेकिन सिर्फ वो नहीं, कुछ बहुत कम लेकिन कुछ यूजफुल फीचर्स आपको इसमें देखने को मिलते हैं। This is not like some other Telegram clients जहाँ पर आपको बहुत सारे फीचर्स देखने को मिलते हैं। एक हमारे पास एग्जांपल है प्लस मैसेंजर, बहुत सारे ऑप्शंस हैं, बहुत सारी कस्टमाइजेशंस हैं। समटाइम्स यू गेट कंफ्यूज, लेकिन यहाँ पर आपको सिर्फ यूजफुल फीचर्स देखने को मिलेंगे। The good thing is it is an open source Android app, तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। अगर आपको एक ओपन सोर्स टेलीग्राम क्लाइंट चाहिए आप चेरीग्राम को ट्राई कर सकते हैं। ये एक ए पी के फाइल है जिसका लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, आपको उसे इंस्टॉल करना है और यूज़ करना है। इसमें आपको एक और चीज़ मैं यहाँ पर बता देता हूँ, इसमें जो आपको टेलीग्राम के आइकन्स हैं वो दो तरह के देखने को मिलते हैं, टेलीग्राम के और चेरीग्राम के। जो भी चूज़ करना चाहें आप कर सकते हैं, लेकिन अगर आप टेलीग्राम के प्रीमियम आइकन्स ट्राई करेंगे वो यहाँ पर काम नहीं करेंगे, लेकिन चेरीग्राम पे आपको बिल्कुल सिमिलर प्रीमियम आइकन्स देखने को मिलेंगे, तो आप उन्हें यूज़ कर सकते हैं। इस लिस्ट का last but not the least, this is an Android app जिसका नेम है सेटिंग्स क्लोन, या बोल सकते हैं कि राइजिंग ओएस कस्टम रोम अगर आपने ट्राई करा होगा, बिल्कुल उसी के जैसा एक सिमिलर क्लोन सेटिंग्स ऐप जो आप अपने डिवाइस में ट्राई कर सकते हैं। बेसिकली इसके कोई बहुत ज़्यादा यूज़ केसेस तो नहीं है, लेकिन अगर आप इसे ट्राई करना चाहते हैं जस्ट फॉर फन या डिफरेंट सेटिंग्स यूआई को ट्राई करना चाहते हैं तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। ये आपके डिवाइस के डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स आपको रिप्लेस बिल्कुल नहीं करेगा एंड ऑफ कोर्स ये बिना रूट के काम करेगा। डायरेक्टली आपको इसे इंस्टॉल करना है, आपके डिवाइस का जो आपके डिवाइस के सिस्टम के साथ कोई छेड़खानी आपको नहीं करनी है, बिना रूट के ये तीनों ऐप्स मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ। द गुड थिंग इज़ जो इसमें मुझे वॉलपेपर्स एंड स्टाइल यूआई है वो काफ़ी बेटर लगती है। इसमें जो आपको इसकी यूआई है काफ़ी अच्छी लगेगी देखने में, और इसके साथ साथ यहाँ पर आपको इनबिल्ट कुछ वॉलपेपर्स का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा।
The first wallpaper जो मैंने आपके साथ पहले भी शेयर किया था, it is looking so good. अगर इसको अप्लाई करने का एक स्टेप एक्स्ट्रा होता तो शायद थोड़ा और बेटर होता, लेकिन default is not that bad. वहीं इसमें थोड़े से चेंजेस हैं, जैसे पुराना सेटिंग्स क्लोन था, इसमें थोड़े से बेटर ऑप्शंस है। लाइक इसमें आपके पास यहाँ पर अबाउट अस के नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलता है नेम वाला। अगर आप जो भी टाइप करेंगे उसको आपने सेव किया और सेटिंग्स को दोबारा लॉन्च करेंगे, आपको उस टॉप पे आपका जो बैनर है, आपका जो नेम है वो देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह के कुछ ट्वीक्स देखने को मिलेंगे। तीनों ऐप्स के लिंक मिलेंगे डिस्क्रिप्शन में, इंस्टॉल कीजिए, चेकआउट कीजिए। Thanks for watching, will see you the next one, take care.